तो दोस्तो दमदार एक्षन धमाकेदार डायलोग से भर पूर्ट फिल्म सुपर इस्टार्शन देवल की गदर टू इंडियन बॉक्स आफिस पर इतियास रच्ती हुई नजर आ रही है और दोस्तो ये फिल्म आज यानी की अपने सातवे दिन यहां पे रिकोर्ट के जंडे गाड़ रही है तो दोस्तो जैसा की आप सभी लोग जानते हैं कि गदर टू एक एक्षन हिष्टरी ड्रामा फिल्म है इस फिल्म का बजट मात्र 65 करोर रुपया था और इस फिल्म को पूरे इंडिया में 4000 स्क्रीन पर रिलीज किया गया था तो दोस्तो इस दो घंटे 56 मिनिट के फिल्म को ओडियंस ने खोब पसंद किया सुपर इस्टा सनी देवल की धमाकेदार एंट्री उनके दमदार डायलोक्स उनके दहाड को सुननी के बाद जिस तरह से पाकिस्तान में डर का महौल पैदा हो जाता है उसी तरह से हिंदुस्तानियों में जोस का महौल पैदा हो जाता है यही वज़ा है दोस्तों ये फिल्म इंडियन बॉक्स आफिस पर ही नहीं बलकी दुनिया भर में नए नए रिकोर्ट के जंडे गाड रही है और अपने पहले ही दिन से ये फिल्म ताबा तोड कमाई कर रही है दोस्तों अगर बात करें इस फिल्म के पहले दिन की तो ये फिल्म अपने पहले दिन पर 45 करोड की एतिहासिक आपनिंग लेकर सनी देवल की सबसे बड़ी और सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई है और ये फिल्म अपने 7 दिनों में पूरे इंडिया से टोटल 290 करोड रुपया बॉक्स ओफिस कलेक्शन किया था और वर्ल्ड वाइड बॉक्स ओफिस कलेक्शन की बात करे तो लगभग 370 करोड रुपया से जादा की कमाई कर चुकी है तो दोस्तो ये रहा गदर 2 का साथ दिनों का बॉक्स ओफिस कलेक्शन तो दोस्तो आपको गदर 2 कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताना और अगर आप भी सनी देवल के बहुत बड़े फैन हों तो वीडियो को दिल से लाइक करना और हमारा चैनल से अनिमेंटिक से रि भी वर दा सब्सक्राइब करना ना भूलना